हाय, देखो मेरी बात सुनो। रीसेंट स्टडीज में ऐसा देखा गया है कि ह्यूमंस का अटेंशन स्पैन टाइम के साथ कम होता जा रहा है और इसका रीज़न है अबंडेंस ऑफ इंफॉर्मेशन जो कि हमारे सामने प्रेजेंट की जाती है। नहीं, I am kidding. इसका रीज़न है abundance of dopamine, cheap dopamine, जो हमारे लिए हर जगह फ्री में अवेलेबल है। And this my friends gives rise to distractions. देखो, Distractions तो हम सब फेस करते हैं, लेकिन अगर हम Distractions को अवॉइड करने की कोशिश ना करें तो ये Distractions आदत बन जाती है। इसीलिए Distractions का सोल्यूशन निकालना ज़रूरी है। हालत इतनी बुरी भी हो सकती है कि आपके लिए व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, यूट्यूब चलाना एक नौकरी बन जाएगा और उसके बीच में 10-15 मिनट के लिए पढ़ना एक डिस्ट्रैक्शन बन के रह जाएगा। हमारे लिए अपनी किसी पसंदीदा चीज़ को अकॉम्प्लिश करना इतना ज़्यादा मुश्किल हो गया है और हमारी विल इतनी ज़्यादा वीक हो गई है कि अगर हम अपना कोई इंपॉर्टेंट काम करने भी जा रहे हों और हमारी कोई फ़ोन की नॉर्मल सी नोटिफिकेशन आ जाए तो हमारे लिए वो काम करना मुश्किल हो जाता है, इनफैक्ट इम्पॉसिबल हो जाता है। और इस सब का एंड रिजल्ट एक ही है, सुबह मोटिवेटेड तरीके से उठ के अपने लिए कुछ डिसाइड करना और शाम को डीमोटिवेटेड तरीके से बिना कुछ किए सो जाना। ये एक विशियस साइकिल है जिसने हम में से ऑलमोस्ट सभी को ट्रैप करके रखा है और अपने गोल्स को अचीव करने के लिए इसे जल्द से जल्द पीछे छोड़ना जरूरी है। और इसके लिए क्या करना है, तो भाई और बहनों, ये वीडियो उसी लिए है। ऑब्वियसली अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस से और अपने आसपास के दोस्तों के पास्ट एक्सपीरियंसेस से मैं आपके लिए इररेलेवेंट इंफॉर्मेशन को हटा के इंपॉर्टेंट चीज़ें कंपाइल करके बताऊंगा कि क्या चीज़ें हैं जो मैंने और मेरे फ्रेंड्स ने यूज़ की ताकि Distractions को कम से कम करके अपनी प्रिपरेशन को एक एफिशिएंट तरीके में कंडक्ट किया जा सके। तो स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट ये है कि आपकी मोटिवेशन के लिए मोटिवेशन का इकलौता सोर्स कोई एक्सटर्नल यूट्यूब वीडियो नहीं, बल्कि आपका खुद का माइंड होना चाहिए जो आपको हर एक काम करने पे मजबूर करे। 5-10 मिनट की मोटिवेशनल वीडियो देखकर आप 1-2 दिन ज्यादा से ज्यादा मोटिवेटेड रहेंगे, या फिर मैक्सिमम लोगों के लिए वो भी नहीं। और ऐसा इसलिए है क्योंकि एक्सटर्नल मोटिवेशन तो टेम्पररी होती है, लेकिन आपका खुद का माइंडसेट परमानेंट है। तो इसीलिए इस चीज की तरफ वर्क करना स्टार्ट करो और इसे अभी से चेंज करने पे ध्यान दो। नंबर 2, एक बड़ा गोल सेट करने के बाद उस गोल को अचीव करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप हर दिन छोटे-छोटे स्टेप्स लेकर उस गोल की तरफ आगे बढ़ें। ऐसा होना चाहिए कि ये चीज़ आपके डेली शेड्यूल का पार्ट बन जाए और आप बिना सोचे समझे ही इनवॉलेंटरीली हर दिन इस चीज़ की तरफ मेहनत करते जाएं। जैसे सुबह उठ के सबसे पहले हम सब लोग या at least most of us brush करते हैं। उस ब्रश करने के लिए हमें वॉलेंटरली कुछ सोचना नहीं पड़ता, ये बस इनवॉलेंटरी हैबिट डेवलप हो गई है जो कि हम सबके लिए इंपॉर्टेंट भी है और हम सब करते भी हैं। ठीक उसी तरह आपको अपने प्रिपरेशन के एस्पेक्ट्स को भी अपनी डेली लाइफ में इसी तरह इनकॉर्पोरेट करना है कि आप इनवॉलेंटरली इस चीज़ की तरफ काम करते जाएं और ये चीज़ आपको हर दिन एक बर्डन ना लगे। और हाँ, स्टार्ट करने में अगर आपको मुश्किल हो रही है तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि किसी भी चीज़ को आदत बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे डिफिकल्ट पार्ट होता है उस चीज़ को स्टार्ट करना। तो इसको आगे कैसे कंटिन्यू करना है उसके बारे में मत सोचो, बस आज अपनी डेडिकेटेड चीज को स्टार्ट करो, आपकी आधी प्रॉब्लम वही खत्म हो गई है। Thank me later. इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फिजिक्स वाला ने और यहाँ एक छोटा सा एड ब्रेक लेते हुए मैं आपको PW के बारे में बताना चाहता हूँ। अगर आप ऑनलाइन मोड से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो PW के बैचेस आपके लिए मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट चॉइस है। PW में आपके लिए है yakeen 5.0, जो कि है इंडियाज स्ट्रॉन्गेस्ट ड्रॉपर्स बैच, उनके लिए जो NEET 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। Arjuna Fastrack उनके लिए जो अपनी इलेवेंथ क्लास की NEET प्रिपरेशन करने वाले हैं, और Lakshya Fastrack उनके लिए जो अपने ट्वेल्थ बोर्ड्स की प्रिपरेशन चार मंथ्स में कंप्लीट करना चाहते हैं। इन सभी बैचेस में आपको अपने अकॉर्डिंग मिलेंगे India's top educators for all three subjects, classes six days a week with three live lectures each day, DPPs, video solutions, quizzes और पीडीएफ नोट्स भी, और साथ में एक प्लानर के अकॉर्डिंग शेड्यूल्ड टेस्ट्स भी मिलेंगे। तो बस अगर आप इनमें से किसी भी बैच में इंटरेस्टेड हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं और मेरा कोड NF150 use भी कर सकते हैं, आपको Rs.150 Off भी मिल जाएगा। अब बाकी वीडियो पे वापस आते हैं। नंबर थ्री, Distractions अवॉइड करने के लिए आपको खुद Distractions के लिए ही अलग से टाइम निकालना होगा। Use the stones to destroy the stones. Thanos या आयरन मैन, जो भी था मैं भूल गया। इससे मेरा मतलब है कि आपको ऐसा नहीं करना है कि दिन भर बस किताबों के सामने ही बैठे रहना है। ऐसा देखा गया कि सेम चीज कंटिन्यूअसली कंटिन्यूअसली दिन भर करते जाने से उसकी एफिशिएंसी ड्रास्टिकली कम होती जाती है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप अपनी डेली पढ़ाई के चंक को दो चार घंटे के स्टेशन में डिवाइड करो, बीच में एडुकेट रेस्ट लो, दिन में अपनी हॉबीज फॉलो करो, वॉक्स पे जाओ, कोई एक्टिविटी करो, घर वालों से बात करो और अपने माइंड को और अपनी बॉडी को एक फिजिकली साउंड स्टेट में अवेलेबल रखो। इस सुनने में तो काफी आसान और ऑब्वियस लगता है, लेकिन आप और मुझ में से नाइन्टी परसेंट लोग ये चीज बिल्कुल भी फॉलो नहीं कर रहे हैं। और अगर आपने ध्यान देके ये चीज फॉलो कर ली तो आपकी आधी परेशानियां वही खत्म हो जाएंगी। Number four, proper time allocation. Time allocation से मेरा मतलब है कि आपको अपने दिन में जो भी करना है उसको डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में नोट करो और उन चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप करो और ये ध्यान रखो कि मैक्सिमम एफिशिएंसी जिन चीज़ों में रिक्वायर्ड है उनको आप उसी टाइम पे करो जब आप मैक्सिममली एफिशिएंट हो, मैक्सिमली जो भी। Number five, removing the real distractions. आपने शायद कभी ना कभी ऐसा किया होगा कि स्कूल के या किसी और एग्जाम से बिल्कुल पहले आप बिल्कुल भी पढ़ नहीं पा रहे थे। Let's say कि आप इंस्टाग्राम पे काफी टाइम वेस्ट कर रहे थे, आपने फाइनली डिसाइड किया कि आप इंस्टाग्राम को डिलीट कर रहे हैं और उसके बाद आप काफी अच्छे से पढ़ पाए जब तक एग्जाम खत्म हुआ और आपने फिर से उसे इंस्टॉल कर दिया। Shame on you. अगर फोन का कोई ऐप आपके लिए एक्सेसिवली डिस्ट्रैक्टिंग बन रहा है तो आप उसे इंस्टॉल कर सकते हो और उसे इंस्टॉल कर दो, प्लीज कर दो। ये सुनने में तो काफी फेल्ड आइडिया लग रहा है, लेकिन उस ऐप या पर्टिकुलर साइट को आपको बार बार यूज करने के लिए या रिलैप्स करने के लिए काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आप फिर से अनइंस्टॉल करोगे, फिर से रिलैप्स करोगे, फिर से मेहनत करोगे, जब तक आप फाइनली इस मेहनत से थक जाओगे और धीरे धीरे उसका यूजेज कम होगा और फाइनली खत्म हो जाएगा। ये काम तो करता है, अब इसे करना है या नहीं करना है, choice is yours. Good luck. Number six, environmental and psychological barricades. आपके काम की एफिशिएंसी काफी हद तक आपके एनवायरनमेंट पे डिपेंड करती है। जब आप कोई बुक पढ़ रहे हो या पढ़ाई का कोई काम कर रहे हो तो आप इंश्योर करेंगे आप अपने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या कोई चीजें जो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है उन्हें किसी अलग रूम में शिफ्ट कर दो या खुद अलग रूम में शिफ्ट हो जाओ, क्योंकि उन्हें बार बार देखने से ही आपका दिमाग वापस रिलैप्स करने की तरफ जाता है। और अगर आप ये एक चीज करेंगे आपका काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये करके आपको एक टनल विजन डेवलप करने में आसानी होगी और आप नोटिस करेंगे कि आप ज़्यादा टाइम फोकस्ड रहेंगे, अपनी एक्सपेक्टेशन से बेटर परफॉर्म करेंगे और at the end of the day खुश रहेंगे। Number seven, taking a break. ये सुन के तो सब खुश हो रहे होंगे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जो लोग सभी बस ब्रेक ही लिए जा रहे हैं उनको तो बड़ा मजा आ रहा है कि एक और ब्रेक लेंगे, लेकिन नहीं, अगर आप जेन्युइनली काफ़ी टाइम से काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और आपको नहीं लग रहा कि आप एग्जॉस्टेड हैं, मेरी बात माने आप एग्जॉस्टेड हैं, आपको थोड़ा सा ब्रेक तो लेना चाहिए। लेकिन सुन लो, ये बस उनके लिए जो काफ़ी टाइम से डेडिकेटेडली काम कर रहे हैं और अब उनको थोड़ा डिस्ट्रैक्टेड या उनकी एफिशिएंसी कम फील हो रही है, क्योंकि इसका रीज़न है बर्नआउट और इसका एक ही सोल्यूशन है टेकिंग अ ब्रेक। अपने लिए कुछ दिन निकाल के पढ़ाई के बारे में पूरा भूल जाओ, अच्छे से एंजॉय करो और फिर वापस पूरी एफिशिएंसी के साथ वापस आओ। आपका माइंड रीस्टार्ट हो चुका होगा, बेटर एफिशिएंसी के साथ परफॉर्म करोगे। वो एक दो दिन ज़ाया करना is totally worth it. Eighth and the final point, do what you enjoy doing and enjoy what you do. वाह, क्या बात कही है मैंने। हम काफ़ी ज़्यादा घूमते हैं क्योंकि हमें उसमें मज़ा आता है, घंटों तक रील्स स्क्रॉल करते हैं क्योंकि उससे हम एंटरटेन होते हैं। तो बात सिंपल सी है, जब हम वो करते हैं जिसमें हमें मज़ा आता है उसके रिलेटेड हमें Distractions फील नहीं होती। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने लिए एक ऐसा करियर पाथ चूज करो जिसकी तरफ काम करने में आपको मज़ा आए, क्योंकि ऐसा करने से आप उस चीज़ को डेडिकेटेडली सीखने में अपना पूरा दिन यूटिलाइज करोगे और आपके पास Distractions के लिए टाइम नहीं बचेगा, क्योंकि टाइम वेस्ट पढ़ाई नहीं Distractions लगेंगे। जैसे आप में से काफ़ी लोगों के लिए लास्ट का पॉइंट सुनने के लिए काफ़ी देर हो चुकी है, बट सुन लो, मज़ा आएगा मेरी तरह। तो ये थी मेरी तरफ से आपके लिए Distractions को अवॉइड करने की टिप्स। मैं खुद भी डिस्ट्रैक्शन से कंटिन्यूसली लड़ने की ट्राई करता रहता हूँ, तो मुझे लगा मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आपके लिए थोड़ा सा तो वैल्यूएबल होगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पॉइंट्स पसंद आए हों और आप इनमें से अगर सारे नहीं तो एटलीस्ट कुछ पॉइंट्स अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करेंगे जो आपकी ओवरऑल प्रिपरेशन को बेटर बनाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यूट्यूब बंद करो और पढ़ाई करो। बाय। वैसे मैं भी आपके लिए डिस्ट्रैक्शन ही हूँ। ए, ए, बॉय।
What just happened?